Hello friends, welcome back to CG JOB EDUCATION. साथियों, जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको शिक्षक भर्ती से जुड़ी अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। देखिए, आत्मानंद के उत्कृष्ट माध्यम विद्यालय में शिक्षक के विभिन्न पदों पर भर्ती का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है। भर्ती विभाग का नाम है स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्यालय कोरबा में निकाला गया है। जी हाँ साथियों, कोरबा के आत्मानंद में भर्तियां निकाली गई है। शिक्षक, सहायक शिक्षक, प्रधान पाठक और सहायक ग्रेड तीन के पद पर ये भर्ती है निकाली गई है। कुल पदों की संख्या की बात करें मित्रों तो कुल 25 पदों पर ये जो भर्ती है वो निकाली गई है स्वामी आत्मानंद स्कूल कोरबा में। आवेदन के माध्यम की बात करें तो आपका जो इंटरव्यू के माध्यम से आपका चयन किया जाएगा। नौकरी की श्रेणी की बात करें तो संविदा भर्ती है, रेगुलर पद नहीं है। इस बात को आपको याद रखना है। आत्मानंद में जितनी भी भर्तियां हो रही हैं सभी संविदा है, रेगुलर पद नहीं है। नौकरी के स्थान की बात करें तो कोरबा में आपकी पोस्टिंग होगी। आवेदन की तिथि 22 से 25 फरवरी निर्धारित की गई है। विभागीय वेबसाइट पर आप जाएंगे korba dot G O V dot in तो आपको तमाम जो जानकारियां हैं यहां से मिल जाएंगी। अलग-अलग हम पदों की बात करें साथियों, प्रधान पाठक माध्यमिक शाला के एक पद हैं, शिक्षक अंग्रेजी के तीन पद हैं, शिक्षक सामाजिक विज्ञान के छह पद हैं, शिक्षक संस्कृत के एक पद हैं, शिक्षक विज्ञान के एक पद हैं, प्रधान पाठक प्राथमिक शाला के एक पद हैं, सहायक शिक्षक के दस पद हैं और सहायक ग्रेड तीन के दो पद शामिल हैं। इस तरह से कुल पदों की हम बात करें साथियों तो कुल 25 पदों पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है। शैक्षणिक योग्यताओं की बात करें, तकनीकी योग्यताओं की बात करें तो संबंधित देखो अलग-अलग विषय है, उसके हिसाब से आपके पास योग्यता होनी चाहिए। योग्यता के संबंध में आप बिल्कुल इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख पाएंगे। उम्र सीमा की बात करें तो 1 जनवरी 2022 की स्थिति में आपकी उम्र सीमा की जो गणना है की जाएगी। आवेदक की न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष होना चाहिए और अधिकतम आयु 40 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और फिजिकल हैंडीकैप्ड के दिव्यांग के यदि कैंडिडेट हैं तो आपको आयु सीमा में छूट दिया जाएगा। इसके लिए आप विभागीय विज्ञापन भी देख सकते हैं। पोस्ट 17 फरवरी को जारी हुआ है, आवेदन भी 17 फरवरी से शुरू हो रही है। इंटरव्यू होना है 22 से 25 के बीच, ठीक है, 22 से 25 के बीच में आपका इंटरव्यू होना है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जरूर चेक करें साथियों, क्योंकि वहीं से आपको चीजें क्लियर हो पाएंगी। वेतन की बात करें तो 19,000 से आपको 38,000 रुपए तक वेतन प्रदान किया जाएगा। बहुत अच्छा है, वेतन बहुत अच्छी है। तो जो भी साथी योग्य हैं, जो भी साथी आत्मानंद के लिए इच्छुक हैं तो जरूर आत्मानंद स्कूल में जा सकते हैं, इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं।
आपका चयन मेरिट के आधार पर होगा, शॉर्ट लिस्ट होगा, लिखित परीक्षा, कौशल परीक्षा, साक्षात्कार, जो भी हो, इनमें से जो भी लागू हो वो करवाया जा सकता है। आत्मानंद संस्था के ऊपर निर्भर करता है। तो बिल्कुल साथियों, यदि आप इच्छुक हैं तो इन पदों के लिए इंटरव्यू में जरूर शामिल हो। जय हिंद।